लगातार बट्टी महंगाई के विरोध में आज इंडियन नेशनल लोगदल के कारेकरताओं ने परदेश भर में महा महीम राजेपाल के नाम ग्यापन सोपे गए इस कड़ि में इनलो के कारेकरता जीला सची वाले में पहुंचे जहां पर उन्हें महा महीम राजेपाल के नाम करनाल के सीटीम को ग्यापन सोपा इनलो कारेकरताओं ने मोदी सरकार पर तंच कसTे हुए कहा कि यह सरकार जन हुतेशी नहीं बलकि जन विरोधी सरकार है मोधी सरकार के राच में महंगाई लगातार चरम सीमा पर पहुँच रही है जिससे आम आदमी का जीना दूभर हो गया है लगातार बढ़ती महंगाई और बेरोजगारी ने युवाओं को उनके भविश्य को लेकर निराश कर दिया है चाहे सिरंडर हो या खाद हो या फिर कोई दवाई हो सभी के दाम लगातार बढ़ रही है उन्होंने कहा कि मोधी सरकार पुंजी पत्यों की सरकार बन चुकी है इनको आम आदमी से कोई सरोकार नहीं है पिछले कई महीनों से किसान आंदोलन रथ है सरकार को उनकी चिंता भी नहीं है उन्होंने कहा कि इनैलों के विधायक अभे सिंग चोटाला ने ही किसानों के हित में त्याग पत्र दिया है और अब वे किसानों के बीच में खड़े होकर उने समर्थन भी दे रही है इतना ही नहीं उनके द्वारा किसानों के लिए बोडर पर अस्पताल तक का निर्मान कर दिया गया है मोदी सरकार जो भी जन विरोधी काम कर रही है इसका सबक जनता उने आने वाले समय में सिखाएगा तेल पेट्रोल डीजल के दाम है उनके खिलाब आज डीसी साब के माद्यम से माहे महिम जी को गयापन देने आये थे आज के हमारे इस प्रोग्राम के दक्स्ता नरेश शारण जो मारे रास्टी महासच्ची में उन्हों नहीं की थी हमारे साथ आज भारी संक्या में सभी कारे करता जनता की वाज को किसानों की वाज को आमजन की वाज को उठाने डीसी साब के माद्यम से महा महिम जी को अपना गयापन देने आये थे राजनीती कोई सत्ता प्राप्ति का ले नहीं की जाती जन्शेवा के लिए की जाती है जन्शेवा की जरूरी नहीं किये सत्ता में ही हो जब भी कोई किसान गरी मैदूर का कोई भी दिक्कत होती है चाहे हमको सड़क पर चाहे सदन में उठाने का काम हमेशा हमारी पार्टी न केवल इंडियन नैशनल लोग दल के एक मात्र नेता भाया बे शिंग चोटाला हैं जिनोंने स्टिफा दिया है आप बादों कि पूरे हिंदुस्तान में केवल ले की नेता जिस ने किसानों के हमें स्टीफा दिया को और वर को एकसा ऐसा एक्जामपल हो दो बताएं मैं आपको बता दू कि यह थे मिरस्ट ओंपर का सुलूज़ जिनका कहना है कि राज नीती नहीं सेवा के लिए होनी जाए सर आप एक चीज बताइए आज चार सो से अधिक दिन होगे किसानों को अंदोलान रुथ होते हुए लेकिन आज ग्रहा मंतरी अनिल विजन ने दुब जो केंदर सरकार तीन अध्य देश लेकर क्या एक आई है किसान विजन दिस अध्य तो चार सो दिन लगातार किसान बड़ी थंड केंदर बैठे रहे sleeves खुशी नहीं है कि वहां बैठे हैं खुशी से। उनको इतना मजबूर कर दिया कि तीन काले कानून लाकर के सरकार ने किसान की कमर तोडने का काम किया। लेकिन सरकार की कान पे जू नहीं रेंगी और लगातार किसान पीपली के अंदर लगातार ने के अपर बचारे भही हैं लाठी चारज कियां किसानों को और अनोलन और उगर हो गया। लेकिन कब तक आने वाले समय में चुनाओं है किसान इस देश का दलित इस देश का किसान इस देश का मजदूर इस देश का वपारी जो हर तरह से परसान वो बताईगा सरकार को आने वाले समय में आज बीजेपी के नेताओं को जेजेपी के नेताओं को कहीं भी घुसले नही देंगे लेकिन दो क्रोड हर साल देने की बिजाए क्रोडों लखों रोजगार छीने का काम किया जिस्टी लगा करके आज का कारेकरम जो खाद के रेट बढ़ाए गए डीजल पट्रॉल लगातार बढ़ता जा रहा है आम आदमी जिससे परसान है वपारी भी परसान है हर ची के कंट्रोल नहीं है मेरा नाम नरेश सारन है यह बता रहे हैं कि महंगाई के विरोध में यहां कड़े हैं हर एक चीज के दाम बढ़ जिए जो मोजी सरकार ने वादा किया था आम जंता के साथ चुनावों के बाद वादों से बिलकुल मुकर चुकिये पुंजी कोतियों के कि प्रोग्राम के बारे हैं हाँ हमारा प्रोग्राम पार्टी की तरफ से इनरेश जी सारन हमारे परबारी हैं यहां इनके मदम से हमने डी सी साब को ग्यापन सोपना था जो हमारे सी टीम साब ने कबूल किया है हमने अपनी आवाद जंता की आवाद जो महंगाई से तरस्त है गैस के बाओ देखो डीजल पैटरोल के बाओ देखो आम किसी भी चीज के बाओ लगा लो उससे इतनी जनता तंग है उसकी आवाज के लिए हमारा जो अपना फर्ज है हम उस फर्ज के लिए यहां आए हैं ताकि इस बहरी गूंगी सरकार के कान खो लेजा सकें और ये पार और किस परकार से महंगाई से तरस्त जो लोग हैं उनके बारे में हम आज उठा रहे हैं आज गैस का सिलिंडर देखो आप 900 रुपे में गैस का सिलिंडर है जो 100 सवा से रुपे में हुआ करता आम आदमी को रोटी खाना दूबर हो गया है किसान के साथ किस परकार नया हो र की सावाज को आप अपने इस कारिय साली द्वारा लोगों तक पहुचायें ताकि लोगों को पता चल सके ये धोका किस परकार सा कर रहे हैं, जैसे बंगाल में ये ममताम मेंरजी के पीछे लगे हुए हैं, वहाँ अपना धन से बल से किस परकार से वहाँ जोर दबरदस्ती करने की कोशिश कर रहे हैं हिंदुस्तान में यह अपना राज स्थापित करना जिस परकार हमारा रजवाडा हो इस तरह से करना चाहते हैं मेरी आप सबी से यही गुजारी से मीडिया से प्रार्थना है जिस परकार हमारा आप साथ देते हैं इसी परकार का आप साथ देते रहें हम किसानों का और गरीब कार मजदूर का साथ चोधरी देविलाल चोधरी ओम परकार चोटाला की तरह है इसी परकार सी भाई आवे आमेले होते हैं जिनमें सबसे पहले नाम चोधरी आबे सिंग चोटाला का है जिन्होंने त्याग पत्र दे कर किसानों के बीच में आने का जो निरिने लिया है ये एक बहुत बड़ा निरिने है आज पंचायत के सदश्चे से भी आज कोई स्थीफा नि देता आज कोई कमेट के मेंबर से कोई स्थीफा नि दे सकता वो किसानों के साथ खड़े हैं और जो भी हमारे सभी के सहयोग से किसानों के लिए कर रहे हैं जिस परकार उन्होंने आस्पिटल खोले हैं वहां लंगर लगाये हैं दवाई की वहावववस्ता है हम भी वहाँ जाते हैं निगरानी रखते हैं तो मेरी आप सबी से गुजारिस है कि आप भी इसी परकार हमारा साथ देते रहे ताकि इस जनता का भला हो सके इस हरियाना परदेश को और इस भारत देश को बचाया जास के आज पूरे हरियाना परदेश के अंदर पूरे सबी जिलों के अंदर ग्यापन सोपे महिम के नाम पहुंचेंगे ताकि इस गूंगी बहरी सरकार के कान खोले जासकें दिखें मैं आपको बता दूँ कि यह थी इंडियान नेशनल लोगदल पार्टी के कारे करता जिनका यह कहना है कि वो महिंगाए के विरोध में यहाँ पर आज एक जूटूब है महामीम रज्यपाल के नाम इन्हों ना सीटीम आज से डीज़ आपको ग्यापन देने से पहुंचे थे लेकिन सीटीम साब ने इनका ग्यापन से विकार कर लिया और आगे गुवर्नर महदे महामीर रज्यपाल जी को इनका ग्यापन पुंचा दिया जाएगा लेकिन मैं आपको बता दूँ कि इनका ये कहना है कि जिस तरह से सरकार लगातार दोखे बाज़ी कर रहे हैं। गातार बढ़ती जा रही है उभा वर्ग सरकार में वादा किया कि दो कुरोड को नोकरी हैं देने ने आफदी में बड़ी सारी नोकुरियां चली गई हैं इनका ये भी कहना है कि एक मातर अभी सिंग चोटाला ऐसे विधायक है जिन्होंने किसानों के समर्थन में अपना त्याग पत्र देका है जिसके अलावा चार चार हजार से अधिक विधायक है उनमें से एक भी विधायक आगे नहीं आया जो कि किसानों के लिए खड़ा हो तेकिन अभी सिंग चोटाला चोदरी देवी लाल की नीतियों पर चलते हैं वो किसानों के मसिया के रूप में माने जाते हैं और उन्होंने आपको मैं पता दू क उन्होंने बोर्डर पर तीन सो से अधिक बैड़ के एक अस्पताल भी निर्मान कर दिया इसके अलावा किसानों के लिए और भी जुरूरतों को उनके द्वारा परदान किया जा रहा है मैं तरुन बदान सीनिर केमिरा परदान सनी चोदरी समचर एक्सप्रेस के लिए धन् आपको मिलेगी 6 लाक रुपे तक की सुविधाओं के रूप में सबसीडी जैसे की फ्री पार्किंग, EDC, IDC फ्री, क्लब चार्जेस फ्री और मेंटिनेंस फ्री और कोई हिडन चार्जेस भी नहीं तो आज ही बिना देर किये अपने सपनों का घर बुग करें